तो अगर आपका कीबोर्ड रांग करेक्टर टाइप कर रहा है यानि कि सही करेक्टर टाइप नहीं कर पा रहा है तो इस प्रॉब्लम को हम कैसे ठीक करेंगे आज के इस वीडियो में हम समझेंगे तो इसके लिए हमें जाना है यहां पे left hand side में start menu में यह रहा देखे start menu इस पर click कर दीजे और उसके बाद हमें जाना है setting में यह रही setting तो setting पर click कर देंगे तो खुछ इस प्रकार का page आपके सामने open हो जाएगा अब यहां पर हमें जाना है time and language यह रहा time and language ठीक है इस पर click कर दीजे तो यहां पर भी कई सारे option आपको मिलेंगे तो हमको यहां select करना है language ठीक है left hand side में यहां देखे language का option शो हो रहा है इस पर click कर दीजे तो यहां सबसे पहले आप check कर लिजे कि आपकी जो preferred language है English India होनी चाहिए यहां पर लिखा हुआ है English India अगर माल लीचे यहां पर कोई और language शो हो रही है तो आप यहां से add preferred language पर यहां से click करके और अपनी desired language आप यहां से select कर सकते है ठीक है इसको यहां से फिलालम cancel कर रहा है क्योंकि हमारा already English India selected है ठीक है उसके बाद भी हम एक और चीच करनी है हमें इस पर यहां पर इस पर click करना नीचे दिखिए option आपको यहां पर show हो रहा है ठीक है यह रहा option तो इस option पर आप click कर दीजे जब आप इस option पर click करेंगे तो यहां पर दिखिए English India QWERTY select होना चाहिए ठीक है English India QWERTY select होना चाहिए अगर माल लिजे यह नहीं select है तो यहां पर add keyboard करके add a keyboard करके यह प्लस sign दीख रहा है इस पर click करिए और यह आपको कई सारे option शो कर देगा ठीक है तो यहां से आप English India QWERTY select कर सकते हैं ठीक है यहां बहुत सारे option शो हो रहे होंगे लेकिन आपको य करने की आई होप यह वीडिया के लिए helpful रहा होगा सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा मिलते हैं नेक्स इंटेस्टिंग वीडियो में तब तक के लिए take care bye bye